हेलो फ्रेंड्स, मैं अभिषेक आप सभी का स्वागत आप सभी के पसंदीदा यूट्यूब चैनल Rai Educational में करता हूं, जहां आप सभी U P T T, C T T, K V S, N V S, D triple S B video और शिक्षक भर्ती परीक्षा 2019 की संपूर्णतः तैयारी करते हैं। दोस्तों, एक बहुत ही बड़ी अपडेट है कि अब होगा क्या जब इस प्रकार से सारा प्रकरण उलझता जा रहा है कि सुलझता जा रहा है, कोई समक्ष कोई उसका रिज़ल्ट ना कोई वैधानिक रिज़ल्ट कुछ भी नहीं निकल रहा है। तो उस पे पूरी चर्चा इस वीडियो में, पूरा ऑथेंटिकेटेड सोर्स से पूरी कटिंग पेपर की सारी चीज़ें आपको शो करूंगा इस वीडियो में। तो वीडियो पे बने रहना है आपको, वीडियो लास्ट तक देखना और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिएगा, मैक्सिमम से मैक्सिमम शेयर करिएगा। और अभी तक चैनल पर नए हैं और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें, ताकि सारी यूज़फुल नोटिफिकेशन ऐसी वीडियोस पाने के लिए आपको टाइम टू टाइम मिलती रहें। चौदह सवाल डिलीट होने से टेट रिजल्ट में होगा बड़ा उलटफेर। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना कि चौदह सवाल डिलीट होंगे और जिस वो सवाल डिलीट होने से उन सवालों का प्रभाव टेट रिजल्ट पर ऐसा पड़ेगा कि बहुत ढेर सारे उलटफेर, बहुत ढेर सारे नए प्रकरण समक्ष आपके आएंगे। टेट से फिर सतह पर हो जाएंगे, क्योंकि सतह से चले थे, टेट प्रकरण तक पहुंचे थे और फिर वापस उसी सतह पर वापस आने की पूरी गुंजाइश लग रही है। और ये जो प्रकरण है इसके बारे में पूर्ण चर्चा इस वीडियो में, तो वीडियो देखिएगा और मैक्सिमम से मैक्सिमम शेयर करिएगा। आइए जानते हैं क्या है खास इस वीडियो में आपके लिए। ये रहा मित्रों आज का ये जो इम्पोर्टेंट है, और इसको थोड़ा सा जूम इन कर लें तो थोड़ा ऑथेंटिकेशन की बात कर लूँ <clears throat> करता हूँ मैं, क्योंकि मेरे पास जो ये पिक आई है इसमें अगर आपको ध्यान से नहीं दिखा होगा तो ये दैनिक जागरण का न्यूज़पेपर है और यहाँ राज ब्यूरो इलाहाबाद, ये प्रयागराज लिखा हुआ है। दैनिक जागरण का ये न्यूज़पेपर है, वहाँ से ये पेपर कटिंग है। उसमें है क्या यहाँ पे कि टी टी चौदह सवाल डिलीट से रिजल्ट में होगा बड़ा उलटफेर। टीटी 2017 का प्रकरण फिर सतह पर, सरकार के तर्क से संतुष्ट न होने पर फंस सकती है परीक्षा। जी हाँ, बिल्कुल सही आपने सुना। कौन सी परीक्षा? आपकी शिक्षक भर्ती परीक्षा 6 जनवरी 2019 वाली। जी हाँ, बिल्कुल आप सही सुन रहे हैं। और थोड़ा सा और जूम इन करके इसको थोड़ा समझने की कोशिश करें तो आपको नहीं दिख रहा होगा फ़िलहाल, लेकिन मैं आपको समझाने की पूर्ण कोशिश करता हूँ। ध्यान से सुनिएगा कि उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी यूपीटीटी 2017 के रिज़ल्ट का मामला फिर एक बार फिर से सामने और सतह पर आ गया है। हाईकोर्ट की लखनऊ खंडपीठ ने जिस तरह से इस मामलों का पर संज्ञान लिया है, उससे पिछली परीक्षा का परिणाम बदलने और आगामी परीक्षा भर्ती यानी आगामी शिक्षक भर्ती की जो परीक्षा होने वाली है वो प्रभावित हो सकती है, उससे इनकार नहीं किया जा सकता है। जी हाँ, उससे इनकार बिल्कुल भी नहीं किया जा सकता है।
क्योंकि अगर वो प्रकरण गड़बड़ होगा 2017 का TET का रिज़ल्ट गड़बड़ होगा तो सीधा सा प्रभाव आपके चार दिन बाद यानी दो जनवरी को ये सुनवाई होगी और उसमें अगर कुछ गलत तथ्य पाए जाते हैं और TET के ये चौदह प्रश्न डिलीट होते हैं तो फिर छः जनवरी वाली परीक्षा बाधित हो सकती है मित्रों। और इस मामले में सरकार का पक्ष अपनी यह सामने आने पर ही पता चलेगा कि क्या सरकार पक्ष अपनाती है, यही पूरी प्रक्रिया समक्ष आने पे ही पता चल सकती है। जी हाँ मित्रों, और अब ये सारी अपडेट तो पता चलेगी ही आपकी दो जनवरी को शाम को पाँच बजे तक, लेकिन उससे पूर्व यही है कि सबसे पहले प्राथमिकता दी जा रही है इसी को, जो शिक्षक शिक्षा मित्र हैं, जो शिक्षक के लिए अप्लाई किए थे पिछली बार भी और उनके 2017 TET वैलिडिटी पर प्रश्न चिन्ह खड़ा हो चुका है, उनके लिए बहुत ही बड़ा सबब बनेगा ये दो जनवरी का हाई कोर्ट खंडपीठ जो लखनऊ खंडपीठ है उसका रिज़ल्ट, उसकी आदेश। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट देखने वाला हो जाएगा कि चौदह प्रश्न जो डिलीट होंगे उससे क्या बड़ा उलटफेर होगा और शिक्षक भर्ती परीक्षा कैसे फंस सकती है, इस पर भी पूर्ण चर्चा आने वाली वीडियोस में आपसे करते रहेंगे। तो वीडियो मैक्सिमम शेयर कर दीजिएगा और अभी तक चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं अगली वीडियोस में। Stay motivated and stay positive. God bless you all. Thank you so much.